हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राघव पटेल। दोस्तों, कोई भी गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी या ज़मीन होती है, उस पर कोई भी व्यक्ति या फिर किसान उस ज़मीन पर कब्जा कर लेता है तो कौन सी धारा के तहत उस पर कार्यवाही होती है, आज हम इस वीडियो में इस टॉपिक पर डिस्कस करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले यह जानना ज़रूरी है कि अतिक्रमण क्या है। कोई भी व्यक्ति यदि सरकारी ज़मीन पर फसल बो देता है यहाँ पर, या फिर बोर्ड लगाकर कब्जा कर लेता है, या फिर पत्थर का पाटा लगाकर, या फिर कटीली झाड़ियाँ उगाकर कब्जा कर लेते हैं, या कई लोग मकान बनाकर कब्जा कर लेते हैं, तो यह सब अतिक्रमण की श्रेणी में आता है। कई लोग क्या करते हैं, जो उनकी ज़मीन होती है उसके पास में जो सरकारी ज़मीन होती है वह धीरे-धीरे सरकारी ज़मीन पर कब्जा कर लेते हैं या फिर सरकारी ज़मीन को घेर लेते हैं और अपने कब्जे में ले लेते हैं। उसके बाद क्या होता है कि कई व्यक्ति ऐसे होते हैं जो ऐसे व्यक्तियों की कंप्लेन अधिकारी से कर देते हैं, उन्हें सरकारी ज़मीन को नपवाना पड़ता है। कई बार गांव के लोग या फिर ग्राम सभा के लोग पटवारी से कंप्लेंट कर देते हैं कि ए नाम के व्यक्ति की ज़मीन को नापा जाए क्योंकि इसने सरकारी ज़मीन पर कब्जा कर लिया है। इसके लिए किसान के पास रिकॉर्ड होना चाहिए, जैसे रजिस्ट्री या फिर पट्टे का होना आवश्यक है। यहाँ पर यह होता है कि कंप्लेन के बाद किसान को यह सिद्ध करना पड़ता है कि जो ज़मीन है वह उसकी है। यदि उसके पास डॉक्यूमेंट नहीं होंगे तो वह प्रूफ नहीं कर पाएगा कि यह ज़मीन उसकी नहीं है। यदि वह प्रूफ कर देता है तो उस ज़मीन पर उसका कब्जा बरकरार रहे। दोस्तों, जो बेदखली की प्रक्रिया होती है वो सिर्फ कागजों तक ही सीमित होती है, यह बात सरकार भी मानती है। जो कार्यवाही होती है वह निष्प्रभावी होती है। कृषि भूमि पर जो अतिक्रमण होता है उसकी रिपोर्ट पटवारी द्वारा विलंब से प्रेषित की जाती है, क्योंकि यह लोग पहले से ही मोटी रकम खा चुके होते हैं। क्योंकि भूमि का उपयोग होने के बाद बेदखली की कार्यवाही का कोई औचित्य नहीं होता है। यहाँ पर यदि कोई ग्राम सभा का व्यक्ति उसके खिलाफ जिसने कब्जा किया है कोई कंप्लेन करता है तो पटवारी आता है, उसकी ज़मीन के सारे रिकॉर्ड चेक करता है। यदि ज़मीन में गवर्नमेंट का रिकॉर्ड निकलता है तो उस व्यक्ति के खिलाफ जुर्माना भी हो सकता है। यदि नपती में वह ज़मीन पर सरकारी रिकॉर्ड नहीं निकलता है तो उस व्यक्ति को ज़मीन दे दी जाती है। दोस्तों, कई लोग घर में रहते हैं, उसके आसपास की जो ज़मीन है उसे घेर लेते हैं, जो कि एक अपराध है। आप सब गवर्नमेंट की ज़मीन पर कब्जा नहीं कर सकते हैं, यह एक अपराध है। यदि आपने सरकारी ज़मीन पर अतिक्रमण करके घर बना लिया है और भविष्य में उस जगह की आवश्यकता सरकार को पड़ती है तो वह आपके घर को तोड़ भी सकती है। उनको यदि कोई प्रोजेक्ट लागू करना है, जैसे रोड बनाना है, यदि आपने मेन रोड के सामने की जो ज़मीन है उस पर कब्जा कर लिया है तो सरकार उसे तोड़ भी सकती है।
जो सेक्शन 91 होता है उसके मामलों में अतिक्रमी को ही फसल की नीलाम करने का अधिकार है। ऐसे में जो पेनल्टी राशि है उसकी वसूली नहीं हो पाती है, ना ही नीलाम राशि की, क्योंकि मर्ज राशि पर ही जो अतिक्रमी होता है वह फसल को खरीद लेता है। सरकार के पास कोई समुचित रिकॉर्ड होता नहीं है। जी एफ एंड ए आर के जो रूल्स हैं 19 टू 21, उसके नियम नंबर 4 कहता है कि नीलामी से पहले लक्षित दर है उसको निर्धारित किया जाना चाहिए। यदि सरकार नियम बनाती है तो इससे यह फायदा होगा कि पटवारियों की जो जिम्मेदारी बढ़ेगी, सरकारी ज़मीन पर जो अतिक्रमण है वह सूचीबद्ध होंगे। जब आरक्षित दर लागू होगी तो राजस्व की हानि रुकेगी और रेवेन्यू में बढ़ोतरी होगी। अवैध खनन के बाद सरकारी भूमि के जो दुरुपयोग है उस पर रोक लगेगी। आशा है दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो से रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।